हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है battlefield 2014 DirectX का कोई भी एरर आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है नेट फ्रेमवर्क। इस तरह से टाइप कीजिएगा नेट फ्रेमवर्क रिपेयर टूल। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के बारे में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा Microsoft net framework repair tool. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट करके आप इसको सेव कर लीजिएगा। सेव करते हैं इस तरह से ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने इस ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है। इसके बाद यदि अनब्लॉक यहाँ पे आपके केस में भी दिखता है तो इसको टिक मार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करने के लिए इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे रिकमेंडेड चेंजेज आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये चेंजेस होना शुरू हो जाएगा और कंप्लीट होने के बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। अब आप इस ईएक्सी को यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो आप डिलीट कर सकते हैं, या नहीं तो आप सेव करना चाहते हैं तो सेव कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट करके अब आप चेक कर सकते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मान लीजिए आपका प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, फिर से आपको ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है DirectX और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी करके अपने ब्राउजर के बारे में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा DirectX। इसके नीचे यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा। बाकी यदि आप लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा।
अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको अनटिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यदि आप इस EXE को सेव करके रखना चाहते हो तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो यहाँ से डिलीट कर दीजिएगा। अब आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा, जो आपका एरर आ रहा था वो एरर सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.